चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे सेप्टेक technical analysis में। आज हम स्टडी करेंगे आरएसआई और कुछ ऐसे इंडिकेटर का जो सबसे इम्पोर्टेंट इंडिकेटर हैं। लेकिन उससे पहले मेरा एक डिस्क्लेमर होगा, हम इस इस वीडियो के माध्यम से ओनली एजुकेशनल और लर्निंग पर्पज़ से तैयार कर रहे हैं, न कि ट्रेडिंग पर्पज़ से। तो इस वीडियो में कोई किसी भी स्टॉक का अगर डिस्कशन किया जाएगा ओनली एजुकेशनल और लर्निंग पर्पज़ से, न कि ट्रेडिंग करने के ट्रेडिंग के पर्पज़ से। तो आप ट्रेड करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर राय ले लें। आगे आप मेरे मैक्सिमम मैं मेरी वीडियो में आप देखेंगे आरएसआई का मैं डिस्कशन करता हूं और बहुत सारे इंडिकेटर हैं, आप देखेंगे तो हज़ारों इंडिकेटर मिल जाएंगे, लेकिन मैं सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस आरएसआई को देता हूं। ऐसा इसलिए नहीं कि मैं क्योंकि मुझे आरएसआई ही आता है। बहुत सारे इंडिकेटर को काम करने के बाद मैंने सेलेक्ट किया मूविंग एवरेज और आरएसआई, ये दो इंडिकेटर के बेस पे आप स्टॉक मार्केट में बहुत ज़्यादा पैसा बना सकते हैं। बाकी के इंडिकेटर कंफ्यूजन कंफ्यूज क्रिएट करने वाले हैं, कंफ्यूजन में डाले रहते हैं आपको हमेशा। तो इसीलिए मेरा जो व्यू होता है कि जो सेलेक्टिव इंडिकेटर है आरएसआई और मूविंग एवरेज, इससे अच्छा इंडिकेटर आपको ना मिलेगा, ना है ना मिलेगा। इसका रीजन मैं बता रहा हूँ। इसके रीजन बहुत सारे फंडामेंटल रीजन है कि स्टॉक के प्राइस पे, जो हमारा स्टॉक के प्राइस पे हमें ये देखना होता है कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। तो स्टॉक हमारा पेरेंट है और उससे ड्राइव मतलब उससे कैलकुलेटेड जो इंडिकेटर हैं उसमें मूविंग एवरेज उस प्राइस के बेस पे कैलकुलेशन है और आरएसआई प्राइस के बेस पे कैलकुलेशन है। बाकी के इंडिकेटर जो मेरे नॉलेज में है सारे अलग अलग इंडिकेटर और अलग अलग वैल्यूएशन पे कैलकुलेटेड है। Suppose M A C D, M A C D moving average पे कैलकुलेटेड है, Ichimoku cloud moving moving average पे कैलकुलेटेड है, स्टॉच आरएसआई आरएसआई पे डिपेंडेंट है। तो मत मीन मेरा कहने का मकसद ये है कि और सारे जितने भी इंडिकेटर है दूसरे इंडिकेटर से के कैलकुलेशन पे डिपेंडेंट है। तो हम क्यों नहीं एक पेरेंट इंडिकेटर पे डिपेंडेंट हो, जो मेन इंडिकेटर है, जो मेन इंडिकेटर उस इंडिकेटर को बोलते हैं। ये मेरा अपना सिलेक्टिव और डिफाइन किया हुआ इंडिकेटर है। मेन इंडिकेटर वो इंडिकेटर है जो प्राइस पे डिपेंडेंट है और उस और जो जो उसके चाइल्ड इंडिकेटर है, मैक्सिमम आपको चाइल्ड इंडिकेटर मिलेंगे जो प्राइस से बने हुए मेन इंडिकेटर से इंडिकेटर बना हुआ है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया है मूविंग एवरेज पे डिपेंडेंट, मूविंग एवरेज के बेस पे एम ए सी डी इंडिकेटर है, इचुमुचु इंडिकेटर है, स्टॉच आर एस आई आपके स्टॉच आर एस आई आर एस आई पे इंडिकेटर है। तो जितने भी इंडिकेटर आपको मिलेंगे, दो चार पांच इंडिकेटर के बेस पे एक इंडिकेटर हमने बना दिया, मतलब दो चार चाइल्ड के बेस पे एक सब चाइल्ड बनाया हमने। तो हमारा जो पेरेंट है प्राइस है, प्राइस प्राइस के बेस पे जो प्राइस के कैलकुलेशन पे कैलकुलेट होता है वो मेन इंडिकेटर होता है, और उस मेन इंडिकेटर में मूविंग एवरेज और आर एस आई ये नंबर वन इंडिकेटर है। इस इंडिकेटर के बेस पे ही अगर आप स्टडी करते हैं और इसकी पूरी कंप्लीट नॉलेज रखेंगे तो आप हंड्रेड परसेंट पैसा बनाएंगे। उसी आर एस आई के बेसिस पे आज हम आपको दिखाएंगे कि आर एस आई कौन से लेवल से स्टॉक में अच्छा खासा मोमेंटम आने की चांसेस होता है और इंट्राडे ट्रेडिंग पर्पस से प्रीवियस डे में आर एस आई का क्या लेवल है जिससे ये हम गारंटेड निकाल सकते हैं कि स्टॉक आज ऊपर जाएगा, उसकी हम एग्जाम्पल के साथ में और उस लेवल के बेसिस पे आप स्टॉक अगर स्कैन करते हैं तो इंट्राडे में से दूसरे दिन के लिए आप उस स्टॉक को सिलेक्ट करके पैसा बना सकते हैं। तो नब्बे परसेंट केस में आर एस आई का एक लेवल है, वहां से नब्बे परसेंट केस में स्टॉक में बहुत बड़ा मूव आने की चांसेस होता है। वो कौन सा आर एस आई का लेवल है उस पर हम स्टडी करेंगे, प्रीवियस एग्जाम्पल दिखाएंगे और उसके उस आर एस आई के लेवल पे स्टॉक भी सिलेक्शन करेंगे सेप्टेक सॉफ्टवेयर के माध्यम से। तो ये रहा हमारा सॉफ्टवेयर और इसके बेसिस पे इसके बेसिस पे आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि हमने ये स्टॉक गैब्रियल इंडिया को सिलेक्ट किया हुआ है और आर एस आई ये सत्तर अस्सी के लेवल से गिरावट में आई है और इसने लो मारा सैंतालीस का। जब तक ये आर एस आई नीचे गिर रहा है तो आपको लेवल नहीं देखना है। प्राइस के गिरावट में प्राइस अगर फॉल हो रहा है उसमें आर एस आई का कोई भी लेवल हो, सपोज मैंने एक चालीस का लेवल बोला कि चालीस से ऊपर जाए तो आपको बाई करना है, लेकिन नहीं, फॉलिंग मार्केट में आर एस आई का चालीस हो, पचास हो, साठ हो, आपको नहीं। फॉलिंग मार्केट में मार्केट गिर जाने के मतलब स्टॉक के प्राइस फॉल हो जाने के बाद आर एस आई जो भी बॉटम बनाता है वहां से रिवर्स होता है, प्राइस भी रिवर्स होता है, ऊपरी ऊपर की तरफ रे, रिवर्स करता है और आर एस आई भी अप ट्रेंड में आ जाता है, तब हम आर एस आई के उस पार्टिकुलर लेवल पे हम उस स्टॉक को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो वो हमारा लेवल जो है वो पचास का लेवल है। आर एस आई अगर पचास के ऊपर मूव करता है और प्राइस भी पचास के ऊपर मूव करता है, it's means R S I नीचे आ चुका होता है पचास, चालीस, तीस, पैंतीस जिस लेवल पे, और वहां से ऊपरी लेवल पे आ रहा होता है, रिवर्स करके करके पचास से ऊपर आर एस आई आ रहा होता है और प्राइस भी नीचे से बॉटम बना के अप ट्रेंड में प्राइस मतलब लो से रिकवर कर रहा है, तो उस केस में आपको आर एस आई पचास के ऊपर आ जाए या पचास के आसपास आए तो hundred percent means ninety nine percent accuracy होती है कि सेकेंड डे में बहुत बड़ा मूव आ सकता है। बहुत बड़ा मूव दो चार पाँच परसेंट की मूव आ सकता है। अगर दो परसेंट तीन परसेंट कंटिन्यूअस आप आर एस आई के एक पार्टिकुलर लेवल पे मीन्स पचास के लेवल पे दो तीन परसेंट स्टॉक मूव कर जाए डेली बेसिस पे आप प्रॉफिट अर्न करें, तो इससे अच्छा रिटर्न आप कहीं नहीं कर सकते हैं। दो परसेंट के हिसाब से चालीस परसेंट होता है महीने का। तो उस हिसाब से आप देखें कि अगर आर एस आई पचास के ऊपर आप देख रहे हैं कि पचास से ये हमने मूव किया और प्राइस भी हम आ गए बॉटम बना के प्राइस अप ट्रेंड में बंद हुआ है, अप ट्रेंड में बंद हुआ है, तो हमने यहाँ आर एस आई इस दिन की जो क्लोजिंग थी इक्यावन पे, इक्यावन पे, तो इक्यावन के ऊपर मतलब पचास के ऊपर है, तो आप सेकेंड डे के लिए हंड्रेड परसेंट स्टॉक को बाई कर सकते हैं। और इसकी क्लोजिंग थी जिस दिन क्लोज मार्केट बंद हुई थी पचास के लेवल पे, उस दिन की क्लोजिंग थी प्राइस का एक वन नाइन्टी फाइव का, और सेकेंड डे ये इसने हाई बनाया दो सौ दो रुपये का। तो आप देख रहे हैं कम से कम पाँच परसेंट का, पाँच परसेंट दस रुपये का राइज हुआ है, मीन्स पाँच चार से पाँच परसेंट का स्टॉक में राइज हुआ। दूसरे दिन भी इसने दो सौ सात रुपये का हाई मारा, उसके बाद फॉल किया। तो मतलब दो दिन तक कंटिन्यू अगर आपने यहाँ किसी भी लेवल में बाई किया होता छब्बीस नौ को, तो स्टॉक में दो सौ सात रुपये को आपको दो सौ सात रुपये के Target के लिए या दो सौ पाँच रुपये, मतलब आप दस रुपये लेकर के आप पाँच परसेंट प्रॉफिट लेकर के दो दिन के अंदर में आप निकलेंगे। तो ये हमने आज डिस्कस किया कि आर एस आई का कौन सा लेवल है। तो आर एस आई का पचास का एक ऐसा लेवल है जहां पे स्टॉक नीचे से आर एस आई मूव ऊपर ही लेवल पे कर रहा है और प्राइस भी ऊपर जा रहा है, तो हम उस लेवल पे पचास के लेवल पे आर एस आई पे हम स्टॉक इंट्राडे के लिए, मतलब ये आज के डेट में जो एंड ऑफ डे मार्केट में आज जो पचास के आसपास आर एस आई लेवल बंद हुआ है और प्राइस भी ऊपरी लेवल पे बंद हुआ है, मीन्स कि कल से अप ट्रेंड में मतलब प्राइस अप में प्राइस प्लस में बंद हुआ होना होना चाहिए और आर एस आई का लेवल उनचास पचास के ऊपर होना चाहिए। इस केस में आपको उस स्टॉक को बाई करना चाहिए दूसरे दिन के लिए। सुबह मार्केट खुलते ही अगर थोड़ा सा नीचे या आसपास जहां भी मिले आपको तुरंत दस मिनट के सेटलमेंट प्राइस पे आपको बाई कर लेना चाहिए और आपको एक या दो दिन के अंदर में दो से पाँच परसेंट का प्रॉफिट होने का चांसेस होता है। अब रह गई बात कि आर एस आई के पचास के लेवल को हम डेटा कैसे निकालें, तो ये हमारा सॉफ्टवेयर हेल्प करेगा आपको। सॉफ्टवेयर में आप देख सकते हैं technical स्कैनर स्क्रीनर हमने बनाया हुआ है। इसमें अगर ये विंडो नीचे जा रहा है तो आप स्टॉक पैनल पे क्लिक करेंगे तो ये हट जाएगा आपका। अब हम यहाँ पे हमें वो स्टॉक चाहिए जो प्लस में बंद हुआ है। अब कल के लिए कल के लिए कल का बाजार के लिए अगर हम स्टॉक सेलेक्ट करना चाहते हैं और आर एस आई का लेवल आर एस आई का लेवल उनचास टू तिरेपन हमने बिल्कुल डाला हुआ है। उनचास मीन्स उनचास और तिरेपन मतलब कि हमें उनचास या पचास, इक्यावन, बावन के आसपास भी हो तो हम उस स्टॉक को बाई कर सकते हैं। और प्राइस आप स्टॉक चाहते हैं किस प्राइस के बीच में, तो हमें सपोज पचास से सौ रुपये के बीच में चाहिए या किसी भी रेंज में आपको चाहिए तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। और एन एस ई सारे स्टॉकों में, मतलब एन एस ई के सारे स्टॉकों में हमें अब इसमें आप देख रहे हैं P T C, Orient Cement, N I T limited, M R P L, Mangalam, G P P L, ये सारे कल के लिए ये आप आर एस आई का लेवल देख सकते हैं इक्यावन, तिरेपन, पचास, उनचास। अब पचास के पास है आपका फोर्टिस। अब फोर्टिस का सॉरी फोर्टिस पे हम क्लिक करेंगे, ये एक्चुअली फ्राइडे की क्लोजिंग के बेसिस पे हम मंडे के लिए स्टॉक सेलेक्ट करेंगे। तो वो कंडीशन हमने बताया कि आर एस आई फिफ्टी और एग्जांपल भी दिखाया आप लोगों को। तो आर एस आई फिफ्टी के बेसिस पे अब फोर्टिस को हमने सेलेक्ट किया। अब फोर्टिस का हाई फिफ्टी टू रुपीज़ एट्टी पैसे एट्टी फाइव पैसे का फ्राइडे के सेशन में बंद हुआ है, बंद क्लोजिंग वन फिफ्टी वन एट्टी पे हुआ है। और इस सारे मूविंग एवरेज के sorry fifty days moving average के ऊपर में बंद हुआ है। स्टॉक जो है फिफ्टी डेज मूविंग एवरेज के प्लस ऊपर बंद हुआ है, तो ये भी एक आपका प्लस पॉइंट है कि पचास दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर बंद हुआ है। तो हंड्रेड डेज जो मूविंग एवरेज है वन सिक्सटी थ्री का है, वन सिक्सटी, तो हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज और two hundred days moving average को टच कर सकता है स्टॉक। लेकिन हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज को पहला इसका Target होगा हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज को टच करने के लिए। तो आपको यहाँ भी एक हेल्प मिल गया कि हाँ यहाँ तक जा सकता है। और हमारा बाई लेवल भी दिखा रहा है यहाँ पे स्टॉक को कि एक सौ तिरपन रुपये चौवन रुपये पे बाई करना चाहिए, Target एक सौ अंठावन का होना चाहिए।
One is to one angle जो हमारा है इसका Target कम से कम वन फिफ्टी एट का होना चाहिए। तो इस तरीके से, और वॉल्यूम में एवरेज वॉल्यूम में गिरावट हुई है, वॉल्यूम सजेस्ट नहीं कर रहा है और R S I लेकिन सजेस्ट कर रहा है, मूविंग एवरेज सजेस्ट कर रहा है। फिफ्टी के लेवल पे एट डेज का भी मूविंग एवरेज है, एट डेज और फिफ्टी डेज का क्रॉसओवर हुआ है, इसको बुलिश क्रॉसओवर बोलते हैं, बुलिश क्रॉसओवर इसको बोला जाएगा। अब हम देख लेते हैं एक बार चार्ट इसका फोर्टिस का। तो इस तरीके से हम बिल्कुल फिफ्टी के मूविंग एवरेज से ऊपर जा रहा है और आप देख रहे हैं आर एस आई बिल्कुल इक्यावन पे गया है, घूम घुमा है, राउंडिंग बॉटम बना करके घूमने की तैयार है। तो बिल्कुल स्टॉक में एक सौ तिरसठ का Target है, ये हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज को हंड्रेड परसेंट टच करने की तैयारी कर रहा है। ये राउंडिंग बॉटम with हैंडल बना है, आप इसको देखेंगे आप चार्ट पे, इसका अगर हम शेप खींचें, हम मेरा मेन फोकस यही होता है कि आप लोग लाइव मार्केट में इसको लर्न करें। अब इसको राउंडिंग बॉटम राउंडिंग बॉटम क्या होता है ये मैं आप लोगों को ड्राइंग करके दिखाऊंगा। आप ऐसे देखें, ये ये ऐसे राउंड हो रहा है और राउंडिंग बॉटम का ये ब्रेकआउट एक सौ उनसठ पे है, वो एक सौ छप्पन पे है। ये राउंडिंग बॉटम है और इसका ये हैंडल है, इसको राउंडिंग बॉटम with हैंडल बोलते हैं। इसमें राउंडिंग बॉटम ड्राइंग करने का मेरे को दिख नहीं रहा है, एक्चुअली वीडियो बनाने में भी थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है और सॉरी कम टाइम होता है, इसलिए हम इसको हम वैसे मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूं। राउंडिंग बॉटम with हैंडल एक technical पैटर्न है जिसमें राउंडिंग बॉटम बना करके ये हैंडल बना दिया, तो इसको बोलते हैं rounding handle with cup. Handle with cup इसका Target कम से कम यहाँ ये बॉटम और इसका टॉप का जो Target है ये ब्रेकआउट करेगा तो इसका रेंज आप निकालोगे, range means one forty three minus one fifty seven, तो ये आपको वन फिफ्टी सेवन मीन्स आपको चौदह रुपये का Target यहाँ से आप ऐड करोगे इसके बॉटम से, जो हैंडल का बॉटम बना है चौदह रुपये ऐड करोगे तो one fifty one forty eight plus fourteen rupees, fourteen rupees मतलब one sixty one, one sixty one, one sixty two का Target जो हमारा fifty days moving one hundred days moving average है, यहाँ Target के लिए आप इसको बाई कर सकते हैं। तो हर एंगल से rounding with bottom, R S I, moving average, all सारे इंडिकेटर सारे हमें सपोर्ट कर रहे हैं बाई करने के पर्पज से। और ये वन फिफ्टी फोर के ऊपर जाएगा तो वन फिफ्टी एट तो जाना जाना है। तो इस तरीके से वन फिफ्टी एट के ऊपर ब्रेकआउट होगा, हो सकता है कल का हाई बने वन फिफ्टी एट, वहाँ से फिर से डाउन ट्रेंड में आएगा और एक एक सौ चौवन पचपन रुपये से फिर से वन सिक्सटी थ्री के लिए परसों के सेशन में जाने का चांसेज है। लेकिन जो भी आप ट्रेड करें अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से राय लेकर के। मेरा मेन फोकस था कि हम आर एस आई के कौन से लेवल से स्टॉक को सिलेक्ट कर सकते हैं और वो स्टॉक सिलेक्शन करने की क्राइटेरिया कैसे हम R S I between four fifty to fifty one या forty nine to fifty three के बीच में हम सिलेक्ट कर सकते हैं, वो हमारा ये software आपको हेल्प करेगा। इस तरीके से मैं और भी वीडियो लाता रहूँगा जिसके बेसिस पे इस software के माध्यम से स्टॉक सिलेक्ट करके सेकेंड डे के लिए अच्छे खासे दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट प्रॉफिट करने के लिए आपको software कैसे हेल्प करेगा। अब पी टी सी सारे स्टॉक अच्छे हैं, पी टी सी में भी अच्छे खासे बाइंग हुए हैं। तो इनमें से जो स्टॉक का चार्ट और आर एस आई और मूविंग एवरेज सब कुछ आपको हेल्प करे, उन स्टॉकों को हंड्रेड परसेंट आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से राय लेकर के ट्रेड कर सकते हैं। इसने भी एक सौ उन्नीस रुपये के मूविंग एवरेज से ऊपर बंद हुआ है और एक सौ चौबीस रुपये, एक सौ तेईस रुपये तीस पैसे के ऊपर जाएगा तो एक सौ सत्ताईस रुपये का Target के लिए बाई कर सकते हैं। Volume में वॉल्यूम थर्टी परसेंट ग्रोथ किया है। तो इस तरीके से ये सारे स्टॉक आर एस आई के बेसिस पे और भी इंडिकेटर के बेसिस पे आप डिटेल व्यू करके चार्ट के हेल्प से ट्रेड कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें, और आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरीके से आप लोगों को technical वैल्यूएबल इंडिकेटर के विषय के बारे में आप लोगों को डिस्कस लर्निंग कराता रहूँगा। तो thanks for watching this video. Okay, bye.